Faridabad में अवैध निर्माण जो है वो शहर के सौंदर्यकरण के लिए नासूर बनते जा रहे हैं और पंजाब केसरी लगातार इन खबरों को प्रमुखता से दिखा रहा है और एक बार फिर पंजाब केसरी की खबर का बड़ा असर हुआ है। देखिए, मैं यहाँ सेक्टर 10 हाउसिंग बोर्ड में यहाँ पर मौजूद हूँ और कुछ समय पहले मैंने आपको दिखाया था कि यहाँ सेक्टर 10 हाउसिंग बोर्ड में या 274 नंबर जो ये प्लॉट है, यहाँ पर किस तरह से जो नगर निगम ओल्ड Faridabad के तोड़फोड़ दस्ते द्वारा इस निर्माण पर सील लगाई गई थी, उसको किस तरह से तोड़कर खूंटी पर टांग दिया गया था। और जब हमने ये खबर प्रमुखता से दिखाई तो उसके बाद नगर निगम प्रशासन के जो अधिकारी हैं वो नींद से जागे और दोबारा से इस इमारत को, इस बिल्डिंग को सील कर दिया गया है। देखिए, Faridabad नगर निगम प्रशासन, नगर निगम कमिश्नर यशपाल यादव लगातार प्रयास कर रहे हैं कि शहर में चाहे अतिक्रमण की बात हो या अवैध निर्माण की बात हो, उन पर शिकंजा कसा जाए और इसे लेकर तमाम दिशा निर्देश जो संबंधित अधिकारी हैं उन्हें जारी भी किए गए हैं। लेकिन कहीं ना कहीं कथित रूप से कुछ अधिकारियों की मिलीभगत से नगर निगम की छवि को न केवल पलीता लग रहा है बल्कि अवैध निर्माणकर्ताओं के हौसले भी बुलंद हो रहे हैं। देखिए, हमने आपको दिखाया था कि ये जो इमारत थी वहाँ पर आ, किस तरह से नगर निगम की जो सील तोड़कर यहाँ पर शटर उठाकर काम किया जा रहा था। इसके अलावा ये तार आप देख सकते हैं, ये जब शटर खोला गया था तो आ, अंदर आ, काम चल रहा था। इस बात का प्रत्यक्ष उदाहरण आप ये काम देख सकते हैं। हालांकि उस वक्त, जिस वक्त यहाँ पर निर्माण चल रहा था, एनजीटी के भी ऑर्डर थे, प्रदूषण को लेकर निर्माण कार्य जो है वो बंद किए गए थे, लेकिन उसके बावजूद भी अवैध निर्माणकर्ताओं के हौसले लगातार बुलंद होते जा रहे हैं। लेकिन कहीं ना कहीं नगर निगम द्वारा जो पुनः ये कार्रवाई सीलिंग की की गई है, निश्चित तौर पर एक सबक मिलेगा अवैध निर्माणकर्ताओं को। और न केवल ये एक अवैध निर्माण है जहां सील तोड़कर इस तरह से पुनः निर्माण किया गया था, बल्कि शहर में अलग-अलग विधानसभा क्षेत्रों की यदि बात की जाए तो नगर निगम की सीलिंग की कार्रवाई का मखौल बनाया हुआ है। अब देखना यह है कि इसके बाद किस तरह से जो बाकी निर्माण है जहां पर सील तोड़कर काम किया जा रहा है, अवैध निर्माणों को बढ़ावा दिया जा रहा है, उन पर Faridabad नगर निगम क्या कार्रवाई अमल में लाता है। Faridabad से पूजा शर्मा, पंजाब केसरी टीवी।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।